नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel Ratan Baisa ki Rasoi में। बच्चों के school हो गए हैं शुरू और बच्चे जो है टिफ़िन में रोटी लेके जाना पसंद नहीं करते हैं, तो आज हम बहुत ही शानदार रेसिपी लेके आए हैं। आपके बच्चे छः के छः दिन ही रोटी लेके जाना पसंद करेंगे। तो जिसके लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है मल्टीग्रेन आटा और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक स्वाद के अनुसार और इसे थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से गूंद के इसका डो कर देंगे हम तैयार। तो ये डो जो है हो गया है तैयार। अब बच्चे ना सातों के सातों दिन यानी कि छः दिन तो वो मांगेंगे ही, संडे को छुट्टी रहेगी ना तब भी आपको कहेंगे कि मम्मा हमको तो रोटी बना के ही दीजिए। आज हम बहुत ही शानदार छः पराठों की रेसिपी लेके आए हैं। कौन सा पराठा आपके बच्चों को पसंद है कमेंट ज़रूर कीजिए। तो डो जो है हमने मल्टीग्रेन आटे से गूंद के तैयार कर दिया था। अब उसकी एक छोटी सी लोई ले लेंगे और सूखे आटे में डस्ट करके इसकी रोटी जो है बेल देंगे। एक तो दोस्तों सिंपली रोटी फुल्का चपाती लेके जाते हैं तो बच्चे खाना पसंद नहीं करते हैं, तो उसके लिए अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो उनके लिए ये पराठा सबसे बेस्ट है। तो थोड़ा सा घी लगा लिया है और फिर इस टाइप से ट्रायंगल शेप में इसे अच्छे से बेल देंगे। ज़्यादा मोटा और ज़्यादा बड़ा पराठा ना बनाए बच्चों के लिए, छोटा ही बनाए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसे आप अचार चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। तो ये एक पराठा हमारा बनके हो गया है तैयार। अब हम बताते हैं दूसरा पराठा। तो सेम प्रोसीजर है, एक रोटी बेल दीजिए, उसके ऊपर लगा दीजिए घी। अब आपके बच्चों को जो चटनी पसंद है ना उस चटनी का इस्तेमाल कीजिए। मेरे बेटे को ना ठेचा चटनी, ये कोल्हापुरी ठेचा जो है ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ये ग्रोसरी शॉप में आपको बहुत ही आसान से मिल जाएगी। तो इसके ऊपर इस तरह से चटनी को लगा लेंगे। बच्चों को शेजवान चटनी भी बहुत ज़्यादा पसंद होती है तो आप वो चटनी भी लगा सकते हैं। अब इसे सेम प्रोसीजर से इस तरह से ट्रायंगल शेप में बेल देंगे। आपके बच्चों को कौन सी चटनी पसंद है ना वो चटनी आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसी तरह से जो हमने पहले पराठा बेला था ना उसी तरह से हमने बेल दिया है। अब हम चलेंगे इन्हें सेकने के प्रोसीजर में। डाउट है दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। तो तवा जो है ना हो गया है गरम। तो तवे पे हमने सबसे पहले डाला है सादा नॉर्मल पराठा। इसे घी या तेल लगा के आप सेक सकते हैं। मैं इसे घी लगा के सेक रही हूँ क्योंकि तेल में मेरे बच्चों को पराठे अच्छे नहीं लगते हैं, इसलिए मैं हमेशा पराठे जो हैं घी में ही बनाती हूँ। आपके बच्चों को तेल में पसंद है तो तेल में बना के दीजिए, घी में पसंद है तो घी में बना के दीजिए। तो ये सादा पराठा भी हमने सेक के ले लिया है। सेम प्रोसीजर से जो हमने ठेचा चटनी लगा के पराठा बनाया था उसे भी हमने सेक लिया है। तो ये लीजिए, अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से रोल करके बच्चों के टिफ़िन में डाल देंगे। इसके साथ आप शॉर्ट ब्रेक के लिए जो है ना मखाने फ्राई करके दे सकते हैं। ये बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट भी लगते हैं। कैल्शियम की मात्रा इसमें भरपूर होती है। अब जो सादा पराठा हमने बनाया था उसके साथ हम अचार को सर्व करेंगे।
अब हम चलते हैं तीसरा पराठा बनाने की ओर। ये तो बहुत ही चटपटा लगने वाला है और बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो छोटे बच्चों को भी आप दे सकते हैं अगर थोड़ा सा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो। तो मैंने यहाँ पे एक पापड़ को सेक लिया है और पापड़ को सेक के उसकी बना ली है छुरी। और यहाँ पे हम ऐड कर देंगे आलू भुजिया, थोड़ी सी मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला। आप चाहो तो थोड़ा सा घी जो है ना यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो। अब इन्हें कर देंगे अच्छे से मिक्स और सेम प्रोसीजर एक पतली सी रोटी बेल देंगे। पराठे ना तो ज़्यादा मोटे बनाए और ना ही ज़्यादा पतले बनाए। अब इस रोटी के ऊपर ना हम इसी तरह से घी लगा लेंगे और जो हमने पापड़ और आलू भुजिया की जो छुरी बना के रखी थी ना, उसे हम इस रोटी के ऊपर इस तरह से फैला लेंगे और सेम प्रोसीजर से इसका ट्रायंगल शेप बना के पराठे को बेल देंगे। वीडियो दोस्तों अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद में घंटी वाला बटन दबाना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। आप ये पराठे ना संडे के दिन घर पे एक एक बार बच्चों को बना के दीजिए, आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। फिर आप उन्हें टिफ़िन में दे सकते हैं, क्योंकि पराठे जो होते हैं ना वो ठंडे होने के बाद भी अच्छे लगते हैं। तो अगर स्टफिंग वाला पराठा है ना तो आप उसे थोड़ा सा पहले हाथों से ही प्रेस करके बेल दीजिए, फिर उसे बेलन की हेल्प से बेलिए ताकि उसकी स्टफिंग जो है ना निकले नहीं बाहर। आप चाहे आलू के पराठे बनाएं या फिर कोई भी पराठे अगर बना रहे हैं ना जिसमें स्टफिंग डाल रहे हैं तो आप उसे इसी तरह से बेलिए। तो थोड़ा सा सूखा आटा लगा के जो है ना हम इस पराठे को बेल के कर देंगे तैयार। अब चलते हैं इसे सेकने के प्रोसीजर में। तो सेम प्रोसीजर है दोस्तों, तवे पे थोड़ा सा घी डालिए, फिर डालिए पराठे को और दोनों ओर से अच्छे से सुनहरा कलर आने तक घी लगा के अलटते पलटते थोड़ा सा प्रेस करते हुए पराठे को सेक के कर देंगे तैयार। बहुत सारी रेसिपी जो है ना दोस्तों आपको हमारे चैनल में देखने के लिए मिल जाएगी, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और अगर आप कोई भी रेसिपी देखना चाहते हैं ना प्ले स्टोर में जाके देख सकते हैं। आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं और फेसबुक पे भी। तो ये लीजिए, ये पराठा भी हो गया है तैयार। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी लगता है और ठंडा होने के बाद में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट। तो अब हम चलते हैं चौथा पराठा बनाने के लिए। तो रोटी सेम प्रोसीजर से बेल देंगे और अब हम लगाएंगे इसमें घी। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। ये मेरा तो वन ऑफ द फेवरेट है दोस्तों, बच्चों को क्या हमें भी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इस पर घी लगा लिया है और इसे इस तरह से रोल रोल करके हम इसको एक बार वापस से लोई बना लेंगे इसकी, इस तरह से प्रेस करते हुए। और ये जो बचा हुआ पोर्शन है ना आप इसको अंदर की ओर ले सकते हैं, इस टाइप से अंदर दबा दीजिए। फिर सूखा आटा लगा के इसको वापस से हम रोटी बेल देंगे। तो रोटी ना तो ज़्यादा पतली बेले ना ही ज़्यादा मोटी बेले, मीडियम रोटी ही रखे। तो इस तरह से हमने यहाँ पे बेल दी है रोटी। आपने बचपन में दोस्तों शक्कर वाले पराठे तो खाए ही होंगे, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। किस किस ने खाए हैं कमेंट ज़रूर कीजिए। तो अब इसके ऊपर वापस से हम लगा लेंगे घी। घी जो है ना हम इस तरह से आधे पोर्शन में ही लगाएंगे।
अब अगर आपके पास गुड़ का पाउडर है तो अच्छी बात है, अगर गुड़ का पाउडर नहीं है तो हम आपको सजेस्ट करेंगे इस टाइप का जो देसी गुड़ आता है ना, उसका इस्तेमाल कीजिए। ये बहुत ही हेल्दी होने वाले हैं। तो इस टाइप से गुड़ को जो है मैंने कद्दूकस करके या फिर चाकू की हेल्प से आप इस तरह से फाइन चॉप कर लीजिए। फिर इसके अंदर डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स आपके बच्चों को जो पसंद है ना वो आप ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे पिस्ता डाल रही हूँ क्योंकि मेरे बच्चों को पिस्ता बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं पिस्ता ऐड कर रही हूँ। अब थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे, अगर पसंद है तो डालिए, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो ये भी बहुत ही हेल्दी होने वाला है पराठा। अब लीजिए एक फोक और फोक की हेल्प से इस तरह से इसे दोनों ओर प्रेस कर दीजिए। एक तरह से ये गुजिया बन गया है दोस्तों। ये बहुत ही हेल्दी है क्योंकि एक तो हमने आटा जो है मल्टीग्रेन इस्तेमाल किया है और उसमें से इसके अंदर हमने गुड़ डाला है और घी डाला है, तो बहुत ही हेल्दी जो है आपका पराठा बनके तैयार हो गया है। तो दोनों ओर जो मैंने फोक से इस तरह से प्रेस कर लिया है। अब चलते हैं सेकने के प्रोसीजर में। तो सेकते समय थोड़ी सी सावधानी रखिए, इसे प्रेस ना करें। प्रेस करेंगे तो इसके अंदर से गुड़ जो है बाहर आ जाएगा, यानी कि पराठा फट सकता है। तो सेम प्रोसीजर दोनों ओर घी लगा के दोनों ओर से हम अच्छे से सुनहरा कलर आने तक सेक देंगे। इसे थोड़ा अच्छे से सेकिए ताकि ये ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट लगे, बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट देगा। तो इस तरह से हम दोनों ओर से सेक लेंगे। अगर आपको डिटेल में मल्टीग्रेन आटे की रेसिपी चाहिए तो आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिए, हम वो रेसिपी भी आपके साथ शेयर करेंगे। शॉर्ट में हमने शेयर कर रखी है शॉर्ट वीडियो में। अब हम इसको कटर की हेल्प से जो है इस तरह से कट कर लेंगे और इसे हम सर्व कर लेंगे। तो ये लीजिए, गुड़ वाला पराठा भी हमारा जो है ना बन के हो गया है तैयार। तो अब हम आपको बताते हैं प्याज का पराठा बनाना। तो जिसके लिए मैंने यहाँ पे एक प्याज को जो है पतले पतले लंबे लंबे स्लाइस में कट कर दिया है। अब यहाँ पे हमने हरी मिर्ची भी एक फाइन चॉप कर लिया और धनिया पत्ता। अगर आपके बच्चों को दे रहे हैं तो यहाँ पे हरी मिर्ची की जगह पे आप रेड चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि बच्चों के मुंह में मिर्ची आती है तो बहुत ज़्यादा तीखा लगता है। तो थोड़ा सा चाट मसाला, नमक, लाल मिर्ची पाउडर और इसे कर देंगे अच्छे से मिक्स। अब सेम प्रोसीजर से एक रोटी को जो है हम इस तरह से बेल देंगे। आज हम प्याज का लच्छा पराठा बना रहे हैं। आलू के पराठे की रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल में मैंने शेयर कर रखी है और मैंने यहाँ पे प्याज के पराठे की भी रेसिपी शेयर कर रखी है, तो वो अलग है और ये अलग है। तो हमने जो है इस तरह से प्याज के लच्छों को जो है इस तरह से इसके ऊपर पूरी रोटी के ऊपर फैला लिया है। आप प्याज को बारीक कट करके भी ऐड कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे ना, इस तरह से इसे रोल कर देंगे वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट ज़रूर कीजिए। इसमें से सारे पराठों में से आपके बच्चों को और आपको कौन सा वाला पराठा ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट ज़रूर कीजिए। तो ये हो गया दोस्तों हमारे पूरे हफ्ते का पराठों का शेड्यूल, यानी कि आप हर रोज़ अलग-अलग अंदाज़ में अलग-अलग पराठे दे सकते हैं। ये हेल्दी भी हैं, टेस्टी भी हैं, इसमें बच्चों का पेट भरा हुआ भी महसूस करते हैं। वरना हम लाइट खाना देते हैं तो बच्चों को थोड़ी देर के बाद में वापस से भूख लग जाती है। अब हम इसकी बना देंगे लोई और जो लास्ट वाला पोर्शन है ना उसको मैंने अंदर की ओर प्रेस कर दिया है। अब हमने डाल दिया है सूखा आटा और सूखे आटे डाल के फिर इस तरह से हम इसको प्रेस कर देंगे। इस प्याज के पराठे को हो सके तो आप हाथों से इस तरह से प्रेस करके जितना बेल सकते हैं उतना बेल दीजिए, क्योंकि हमने इसके अंदर प्याज की स्टफिंग की है तो ये बाहर निकल जाता है, बट कोई टेंशन नहीं। इस तरह से थोड़ा सा सूखा आटा डाल दीजिए। अब मैं इसके ऊपर लाइटली से धीरे से यानी कि बेलन को घुमा दूंगी ताकि थोड़ा सा बड़ा हो जाए, ज़्यादा इसे बड़ा बेलने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए मीडियम साइज़ का हमने यहाँ पे पराठा बेल दिया है। तो पराठा सेकने का प्रोसीजर दोस्तों सेम ही रहता है। दोनों ओर घी लगा के अच्छे से पराठे को जो है हम सेक के कर देंगे तैयार। तो ये लीजिए दोस्तों, ये हो गया है प्याज का पराठा भी तैयार। वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट ज़रूर कीजिए। और जो शॉर्ट ब्रेक रहता है उसके अंदर आप ड्राई फ्रूट्स या फिर फ्रूट्स ये भी आप दे सकते हैं। मखाने की रेसिपी भी हमने ऑलरेडी हमारे चैनल में शेयर कर रखी है, ड्राई फ्रूट्स के लड्डू की भी शेयर कर रखी है। तो शॉर्ट ब्रेक के लिए कुछ हेल्दी दे देंगे तो बच्चों का पेट भरा रहेगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।